नमस्कार दोस्तों, TV Sohail में आपका स्वागत है। अगर आपको intramuscular injection सीखना है तो पूरी वीडियो देखना है और किन किन बातों का ध्यान रखा जाता है, कैसे लगाया जाता है शोल्डर में इंजेक्शन, क्योंकि कुछ दिन से मेरे चैनल पे लोगों ने कमेंट्स में मुझसे पूछा है कि शोल्डर में intramuscular injection कैसे लगाया जाता है और किन किन बातों का ध्यान रखा जाता है इंजेक्शन लगाते टाइम। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। उससे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को तो शेयर करें और दूसरे को भी सीखने का मौका दें। तो चलिए
शोल्डर में intramuscular injection कैसे लगाया जाता है, ये आप देख रहे हैं पिक्चर, सेम ऐसे इंजेक्शन लगा। ये आप देख रहे हैं, इसको बोलते हैं एक्रोमियन प्रोसेस, जहाँ पे फिंगर रख
इसके ठीक वन से टू इंच नीचे इंजेक्शन लगाया जाता है। और जो नीचे आप देख रहे हैं अरमपिट, जो बगल है, जो मैंने मार्क किया, लाइन खींची, इसके ठीक नीचे इंजेक्शन नहीं लगा सकते आप। ये जो मार्क कर रहा हूँ ब्लैक से, जिससे आपको समझने में आसानी हो, लेकिन दोस्तों जो लाइन के नीचे आप हमेशा ध्यान रखना, इंजेक्शन नहीं लगाया जाता, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारी नर्व्स पाई जाती हैं जिससे इंजेक्शन लगने से हाथ में पैरालिसिस हो सकता है। इंजेक्शन लगाने से पहले अपने डॉक्टर से कंसल्ट करना ना भूलें। मार्क मैंने कर दिया, जैसे ऊपर की देख लीजिए एक और फिंगर भी रख सकते हैं, ट्राई एंगल भी बना सकते हैं समझने के लिए। जो मैं मार्क कर रहा हूँ तो वन सेंटीमीटर हो गया, और जो थर्ड मैंने मार्क किया ये हो गया टू सेंटीमीटर से वन से वो वन एंड हाफ सेंटीमीटर हो गया है। अभी ये इंजेक्शन साइट है, यहाँ पे इंजेक्शन लगा सकते हैं, सेफ है। और आप नीचे से भी आप देख लीजिए जो बगल है, इसके भी आप लगाएंगे तो देख लीजिए वन या वन सेंटीमीटर ऊपर ही होगा। तो यहाँ पे इंजेक्शन लगा के आप सेफ है, लेकिन अपने डॉक्टर से कंसल्ट करना ना भूलें। और इंजेक्शन को लोड करने से पहले उसकी एक्सपायरी डेट चेक करना, उसका बैच नंबर चेक करना ना भूलें। इंजेक्शन जो मसल्स को अच्छे से क्लीन करना अल्कोहल स्विप से, जब ड्राई हो जाए उसके बाद में जो मसल्स को लिफ्ट करना, लिफ्ट करने के बाद में 90 एंगल पे आपको प्रिक करना है, जैसे मैंने प्रिक किया, ठीक है। ये आपके हल्के आसानी से स्लोली आपको करना है। उसके बाद जो प्लंजर होता है सिरिंज के, हल्के से विथड्रॉ करना, क्योंकि अगर इंजेक्शन आईवी नहीं हुआ और आपने आईवी चला गया तो दिक्कत हो सकती है। हल्के से पुश करना, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों जो गॉज पीस है मेरे हाथ में, अब हल्के से हमको रखना है, रब नहीं करना है, जिससे कि ब्लीडिंग रुक जाती है दोस्तों।